नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटिव शैनल में जैसा कि आप जानते हैं मैं हूँ वेद परकास आज हम आपको खास जगह घुमाने वाले हैं यह जगह प्रेम और त्याक के प्रतीक है यह जगह का नाम है गहलोर और गहलोर वही जगह है जहां दसरतमाजी न यह जो जगह आप देख रहे हैं यह परवत प्रूस दसरतमाजी का समाधी अस्थल है वे विशुद रूप से कवीर पंसी थे ब्रह्मनवाद के विरोधी थे आंजिविश्वास के विरोधी थे और वो समाध के मामले में भी लोगों को जाजित करने का काम किया करते थे दसरतमाजी के नाम पर एक फिल्म भी बनाया गया जिसमें नमाज उद्दीन सिद्की ने बहुत अच्छा उनके किरदार को निभाया तो दसरतमाजी की इस प्रेम कहानी को सुन करके लोगों के रोंग्टे खड़े हो जाते हैं कि इन्होंने अपनी पत्री की याद में साज पाहडिया जिला में आई जे पीछे पहडिया देख राल खिन रस्ता बनल है और दसरतमाजी बावा दसरतमाजी बने इल्खिन पाडिया तोड़के अपने कि कितना असान रस्ता होगे आदमी जा राल खिन ठेला गाड़ी और तेंपूर इकसा सब कुछ जा रहा लेने से त तो यहां तो उनका बाहर साल समाधी पर पूजा पास होते रहते हैं किये हैं अब आपके सचूर के अगी रख के हुए आपके अच्छा जाद परारें घूमके बजरिगांग असी किलो मीटर घूमके जाहा हैं अब पाथ किलो मीटर में बजरिगांग पहुच जाहा हैं बड़ी दूर से घूमाह लियां अब अवसान यतना दसत बवाकार दलकें कि उनका नाम से पूरा पूजा कर रहें पन पत्नी के प्रेम में पहार के 16 साल में तोड़ दलकी आवाज तो ब्डंट को आसे गीघर गल्खिन और गिर गल्खिन तो चोट लगे लियुосे दिन में कुछ दिन में तो मार ये गल्खिन और मार गेला के बाद में जया हैंना से बावाकι दसूरत मांजी के लिए पाभा और गए अके लियो सकत यहीं कि पहाड़िया के कि बावको एक तोड़िक खाएवा हम आई से सवराजी कुछी है ना भाइया सब्सक्राइब गुनिया हम तो के इतना प्यार करते हैं इतना प्यार करते हैं इतना प्यार का बताई सीना चीर के दिखाई का बज्रन बली जयाए नहीं पक्डीरे के टारण हमर परतुरी मर गयालन तौजाए कि तोहरे तोहरा जब तक कोरव नहीं, तब तक छोरव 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 नहीं, अरे आवाज फगुनी हो, आवाज फगुनी, हम दे तानी तोह के आवाज फगुनी, हम देतानी तो हा के आवाज सजनी हम देतानी तो हा के आवाज फगुनी हम देतानी तो हा के आवाज फगुनी इपहालिया कैलक बरवाद सजनी जब तक तोलब ना तब तक छोलब ना हम जब तक तोलब ना है तब तक ना है छोलब सजनी आवाज सजनी हो आवाज फगुनी हम देतानी तो हा के आवाज सजनी हम देतानी तो हा के आवाज सजनी हम देतानी तो हा के आवाज फगुनी इपहालिया कैलक बरवाद सजनी जब तक तोलब ना तब तक छोलब ना हम जब तक तोलब ना है तब तक ना है छोलब सजनी आवाज सजनी हो आवाज सजनी अवाज सजनी हो अवाज फगुनी हम देतानी तो हाग के आवाज फगुनी हो हम देतानी तो हाग के आवाज सजनी देखो एक बगली है एक बगली है दुनु बगली देख रल्थिन अपने एज्जे ऐसे चेनिया स्टो रल्थिन बावा दसरत मांजी पढ़ा के आई रस्तवा बन ले तक ने इतना अदमी जाह कि ने ने उने वजीरगंज में नौबहार टाइम्स के रुपोर्टर हल लिए उस समय बावा दसरत मांजी हमरा विजू दू चार बार ले काई अपना समस्या ले करके कि कितना लंबा सफर करके अदिली चलुआ करने कि सब्खेके वहां के अपनर से लिक खा क्या निकार करके दिन्ली पहुंच है साम ढ़ल चुकी है लोगों का आना जाना कम गया है हम भी अब यहां से चलेंगे हम और यहां जो आते हैं वो भावुक हो जाते हैं जाने का दिल नहीं करता है लेकिन जाना तो है हम यहां से चलेंगे दसरत मांजी की इस किरती को इस रूप में याद करके इस से प्रेज़ना लेके कि हमें भी जिंदगी में त्याग करके किसी के लिए कुछ करना पड़े तो हमें करना चाहिए तब तक हमारे अंदर जुनून है, जब तक हमारे अंदर जब तक जान है, जब तक हम कुछ कर सकते हैं, हमें करना चाहिए अपने लिए तो सब जीते हैं और गुमनामी में मर जाते हैं, दुनिया उनको याद नहीं करती है, उनको पहचान नहीं पाती है दुनिया उनको याद करती है उनको जानती है उनको पहचानती है जो कुछ ऐसा कर जाते हैं जो सिर्फ अपने लिए नहीं वो समाज के लिए और देश के लिए और दुनिया के लिए एक मिसाल बन जाए जैसा कि दसरत मांजी ने किया इस गैलोर पहाडी को काटके उसका सीना चीर के रास्ता बनाया है, वजह आप सब जानते हैं। अब आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो निस्षित तौर पे अपने दोस्तों को दिखाएं। दुनिया को दिखाया है कि बिहार के दलित समाज का एक लाल जिसने दुनिया को ये दिखा दिया जो कहते हैं कि अकेला चना भाड नहीं पोड़ता है तो वो पहार तोड़ के दिखा दिया आप रिचा है तो अकेला चना भाड नहीं पोड़ने की बात में पहार तोड़ सकते ह जय भी, जय तस्राफ माई